नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ दोस्तों खुश होंगे। दोस्तों स्वागत है आपका आप ही के चैनल अननोन वर्ल्ड में। दोस्तों आज मैं आपको बहुत ही सरल तरीके से, बहुत ही सरल तरीके से उपाय बताने जा रही हूँ, जिससे आप किसी का भी मन अपने अंदर खींच सकते हैं, किसी को भी आप मोहित कर सकते हैं, कोई भी व्यक्ति से अपना कहा करवा सकते हैं। तो दोस्तों जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, ताकि दुनिया में कहीं भी हो आप मेरी ये चैनल्स आप तक, मेरी ये वीडियोस आप तक आसानी से पहुंचती रहे, सारी जानकारी आपको बहुत ही आसानी से मिलती रहे। तो दोस्तों आज कुछ लोग ये कहते हैं जैसे कि अमुक जो वशीकरण के जो मंत्र तंत्र है वो काफ़ी हार्ड है, वो नहीं कर पाते हैं, नहीं पॉसिबल होता है अमुक चीज़ की जड़ी बूटी लाना या अमुक काम करना, अमुक चीज़ों को एकत्र करना और उसके बाद में उस चीज़ को अंजाम देना, इट कुड बी हार्ड. तो उनकी जो प्रॉब्लम्स है उसको ध्यान में रख करके ये जो मैंने वीडियो बनाई है बहुत ही ईजी है, नॉट ईजी बट ईजीएस्ट, एकदम सरल, बहुत ही सरल तरीके से आप किसी भी व्यक्ति को अपने वश में ले सकते हैं। बहुत ही साधारण ढंग है वशीकरण करने का ये दोस्तों। आप आराम से आपके घर में व्यक्ति को बुलाएं और उसे चाय पिलाएं और उस चाय के थ्रू आप आसानी से उसे अपने वश में कर सकते हैं बिना किसी प्रयत्न के। <clears throat> तो दोस्तों आपको करना क्या है कि बासी मुंह चाय दोस्तों आपको पीनी है। ऐसा नहीं कि जैसे सुबह आप उठे और ब्रश कर लिया, नहा लिया, उसके बाद जो आप चाय पीते हैं वैसे आपको नहीं करना है। आपको तीन दिन, शुक्र शनि रवि, ये तीन दिन दोस्तों आपको चाय बासी मुंह पीनी है बिना नहाए धोए। और जो चाय आप पीते हैं उसमें से कुछ चाय आप बचा लें तीनों दिन और किसी पात्र में भरकर आप रख लें घर में कहीं भी, समझ गए? शुक्र शनि रवि ये तीन दिन बासी मुंह आप चाय पिए और उस चाय में से कुछ बचा करके आप रख लें किसी भी पात्र में भर करके। और दोस्तों इस उपाय को आपको करना है मंगलवार या रविवार को, आपको ये चाय देनी है सामने वाले को। किस तरीके से, ये मैं भी आपको बता दूं। जब वो व्यक्ति आपसे मिलता है, आपके घर पर आता है या कहीं पर भी आपकी मीटिंग हो, आप उसे चाय दें और उस चाय में ये जो चाय आपके पास रखी है उसकी एक बूंद डाल दें, थोड़ी सी बिल्कुल उसमें आप मिला दें और जरा सी उस चाय को जूठी कर दें, जरा सा, भले एक उंगली से आप उसे जूठी कर दें और उसके बाद उस चाय को आप सामने वाले व्यक्ति को दे दें पीने के लिए। वार दोस्तों याद रखना, मंगलवार या रविवार हो तो बहुत ही बेस्ट रहेगा, काम फटाक से हो जाता है। इसके सिवाय कि यदि वार होंगे तो होगा, मतलब थोड़ी उसकी असर कम रहती है, लेकिन मंगलवार शनिवार को यदि आप चाय देते हैं ये अपनी, तो समझिए वो व्यक्ति आपके कहने पर खड़ा रहेगा, आपके इशारों पर नाचने लगेगा। और बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही आसान तरीका है किसी को भी अपनी बात मनवाना, किसी को भी अपने वश में लेना। लेकिन दोस्तों मैं हमेशा आपको बोलती आ रही हूँ कि गलत इरादे से किसी भी महिला पर, किसी भी बच्ची पर आप ये प्रयोग बिल्कुल भी मत करना। हाँ, यदि आप शादी करना चाहते हैं, आप घर बसाना चाहते हैं, यदि आप अपनी लाइफ को सुगम सुंदर बनाना चाहते हैं किसी के साथ, तो अवश्य ही करें। पति पत्नी के बीच में यदि मन मुटाव हो रहा है तो अवश्य ही करें। बच्चे यदि आपकी बात नहीं मान रहे हैं, आपके अगेंस्ट में जा रहे हैं और उन्हें यदि आपको कोई बात समझानी है तो अवश्य ही करें, लेकिन गलत तरीके से इन चीज़ों का आप उपयोग बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि ये टोटके दोस्तों इंसान की ज़िंदगी पर, उसके दिमाग पर इतना ज़बरदस्त असर करते हैं कि वो हमेशा के लिए आपका गुलाम बन जाता है। और ये चाय का टोटका तो दोस्तों आप कहीं पर भी कर सकते हैं, बहुत आसानी से कर सकते हैं। और इन, इन सबको करने में दोस्तों यदि आपको कोई कहीं मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है, कोई तकलीफ़ हो रही है, तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जा कर के मुझसे अवश्य पूछें। मैं अपनी बुद्धि और शक्ति के अनुसार आपका सॉल्यूशन अवश्य ही लाने की कोशिश करूँगी। तो देखते रहें दोस्तों, खुश रहें। जय श्री कृष्ण।